आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बच्चो का फेवरिट जैम केक, क्रिस्मिस आ गया है, न्यू यर भी है, तो आप इस न्यू यर पर या क्रिस्मिस पर ये जैम केक अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं, बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट स्पॉंजी और मोईस्ट ये के तो आप उनके लिए ये जैम केक बना सकती हैं, उनको बहुत ही ज्यादा ये पसंद आएगा, और ये हमने बिना किसी ओवन के, बिना अंडे के, बिना किसी एक्स्टर चीज के यूज कि यूज कि इसे बनाया है, तो चलिए सुरू करते हैं, हेलो फ्रेंस, मैं सोनी, सोनी फ या आप चाहे तो कोई भी आपके पास कटोरी है, तो उसे पलट कर या कोई ढखकन उसे पलट कर आप रख सकते हैं, अब इसे हम लो फ्लेम पर दस मिनट के लिए प्रेहीट कर लेंगे, ये मैंने केक टीन ली है, आप चाहे तो कोई भी आपके पास बरतन हो ऐसा, तो आप पेपर आप ले सकते हैं और अगर आपके पास दोनों नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा ले लिजी अच्छे से डस्ट करके और जो एक्स्टा मैदा उसे निकाल लीजी मैंने यहां नोर्मल पेपर लिया है जो बच्चों की नोट बुक में होता है वो मैंने लिया है अब इसे हम तेल से अचय से घ्रेस कर लें गे तो यह लीजी तो बठर पेपर बनका तयार होगा देखें आप देख पा रहे। इसमें हाथ आर पार दिख लगा दिक diss लिक्गाई तो यह बनका तयार है यह हम य्ञें करेंगे अच्छे से से श!ट करूए केकटीन हमारा रेडी हो गया है अब हम बैटर तयार करेंगे बैटर तयार करने के लिए बड़ा सा बावल लेंगे और उसमें तीन चोथाई कप में यहां फ्रेश दही यूज कर रहे हूं आपको फ्रेश दही लेनी है कट्टे वाला दही बिल्कुल यूज नहीं करना है और यह आप चाहें तो रिफाइंड ओ масс के अच्छे में अच्छे मिक्स हैं अब एक हम अच्छा ली लिएगे और उसमीं टेड़ कप मैधा डालने प्रेश ऑल्रक्ण पाउडर शुगर नहीं है तो आप चीनी को मिक्सी में पीस कर भी ले सकते हैं एक चमच मैंने यहां पेकिंग पाउडर लिया है एक चोथाई चोटी चमच बेकिंग सोडा इसे अच्छे से हम छान लेंगे सबी चीजों को अच्छे से छानना बहुत ही ज्यादा इंपोर्टे हैं तो इसे मिक्स कर लेते हैं एक डारेक्शन में हम इसे मिक्स करना है अब तीन चुथाई कप मैंने यहां दूद लिया है तो थोड़ा थोड़ा दूद हम डालते जाएंगे और स्मूध सा बेटर हम तयार करेंगे ज्यादा लिक्वीडी नहीं होना चाहिए नहीं अब एक चमच मैंने यहां बनेला एसेंस लिया है जिससे बहुत ही ज़्यादा इसमें टेस्ट आएगा इसका फ्लेवर आ जाएगा तो स्पेचिला से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे केक टिन में डाल लेंगे तो केक टिन हमने पहले ही रेडिक कर रख करेंगे और इसे अफिक डाई में रख लेंगे तो कडाई भी इहां गरम हो गए अच्छे से तो अब हम केक टिन को रख लेते हैं उसमें और 30 से 35 मिनट के लिए हम बेक कर लेंगी 30 मिनट के बाद एक बर चैक जरूर कर लेंगे जैंग इसे जो हमें केक में यूज खरना है और एक चमच में यहां सहद डाल रही हूँ अगर आप सहद नहीं डाल रहे हैं तो आप तीन चमच इसमें चीन डाल लीजिए तो इसे अच्छे से उबलने देंगी देखें यह बनकर तयार है इसे हम ठंडा कर लेते हैं अब केक को हम चेक कर लेंगे देखिए केक अच्छे से फूल गया है तो यह अच्छे से बेक हो गया है अब टूथपिक डाल के हम देख लेंगे देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल रही है तो यह बनकर तयार है इसे हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही कडाई में छोड़ दे तो तो तीम बड़े चमच में यहां जैम ले रही हूँ को आगर आपको जैम ज्यादा पसंद या तो में आप ज्यादा भी ले सकते हैं तो इसे हम लो फ्लेम पर क्सेड़िए को लिक्वीड फिर में lol है तो इसो चलाते हुए हम लोख में पर पर पकाएंके हाइव इस लेंग दो लिए करना है ने जल जाएगप एक चमपच क्वारी टाल सकते हैं तो आप एक चमपच इस किनी बीडाल सकते हैं तो यह लिदसे बन कर तैयार है आप देख पा रहुँए अब हम इसे गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे केक भी अच्छे से ठंडा हो गया है आप चाको की साथा से हम इसके किनारे हटा लेंगे और एक प्लेट में हम इसे निकाल लेते हैं बहुत ही असानी से निकल जाएगा अब इसका जो हमने पेपर लगाया है वो निकाल लेते हैं आप देख पार हैंगे बहुत ही अच्छे से केक बेक हुआ है एक तम सॉफ्ट स्पॉंजी ये बनकर तयार हुआ है देखे अब हम एक फॉक लेंगे और उसकी साहता से इसमें हम हॉल कर लेंगे यानि कि इसको अच्छे से प्रिक कर लेंगे दीखे ऐसे ऐसे करने से जो हमने चासनी बनाई है सुगर शिरफ जो हमने बनाया है वह हम इसके उपर डालेंगे तो अंदर तक केक बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा इक दम मॉइस्ट केक बन जाएगा तो चलिए सुगर सिरफ जो बनाया है हमने वो डाल लेते हैं सुगर सिरफ को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही हम इसमें डाल लेंगे देखे अच्छे से अंदर तक ये चला जाए ये से बहुत अच्छे से सॉफ्ट ये बनकर तयार होगा डाल लेते हैं कि अब जो जैम हमने बनाया है उसे भी डाल लेते हैं जैम को पूरी तरह से ठंड़ा बिलकुल नहीं करना है हलका सा हम ठंडा करेंगे इसे और केक को अच्छे से ठंडा होने के बाद ही जैम का हमगूल डाल नेगे सके उपर और चारो तरफ अच्छे इसको फैला लेंगे जैम के लिए अगर आप उसे जादा पसंद है तो आप उसे जैम को थोड़ा जादा भी ले सकते हैं मैंने तीन चुमत जैम लिया था बस अब इसे हम दस मिनट के लिए फ्रीज में रख देंगे दस मिनट हो गई है जैम अच्छे सेट हो गया है अब हम मैंने यहाँ थोड़ा सा नारियल का बुरा दा लिया है वो डस्ट कर देंगे जिसे बहुत ही जादा यह सुन्दर लगेगा और टेस्टी भी हो जाएगा तो जैम केक बनकर तयार है आप भी ऐसे जैम केक बना सकते हैं और अपने फैमिली के साथ बच्चों के साथ आप इसे इंजोई कर सकते हैं क्रिस्मिस डे हो या न्यू यर हो कोई भी ओकेजन हो आप इसे बना सकते हैं और कट करने से आपको पता चल रहा हो कि बहुत ही ज़ मोई से एक एक मन कर तयार हुआ है आप भी ऐसी बना सकते हैं तो चलिए बनाईए खाईए और अपने experience प्लीज प्लीज मिरे साथ share कीजिए मुझे कमेंट करके जरूर बताईए कि आज की रेस्पी आपको कैसी लगी आशा करती हूँ आपको यह मेरी रेस्पी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी अगर पसंद आ रही है तो धेर सारे लाइक कीजिए अपने family में, friends में इसे share भी कर सकते हैं social sites पे आप इसे share कर सकते हैं मुझे instagram पे और facebook पे आप follow भी कर सकते हैं और आप भी ऐसे ही jam cake बना सकते हैं और अपने family के साथ enjoy कीजी तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए, bye bye friends thanks for watching, eat healthy, stay healthy